तो ये छोटा सा ये है, इसमें बताया गया है Agriculture किसे कहते हैं। सिंपल सिंपल डिफिनेशन है इसमें। The science and art of cultivation on the soil, raising crops and rearing livestock, it is also called farming. तो वो विज्ञान या कला जिसमें हम मिट्टी पर खेती करते हैं, अनाज उपजाते हैं, जानवरों का पालन करते हैं, इसे हम Agriculture कहते हैं, इसे farming भी कहते हैं। Now sericulture. सेरीकल्चर में क्या है कि रेशम के कीड़ा से रेशम का उत्पादन करते हैं। Commercial rearing of silk worms, it may supplement the income of the farmer, इससे भी किसानों को इनकम होता है।
hmm.
Pisciculture, breeding of fish in specially constructed tanks and ponds, मतलब बने बनाए टैंक में या अपने आसपास के तालाब में मछली पालन करना, इसे पीसी कल्चर कहते हैं। Another term is viticulture.
उसका अंडा बेचने के लिए।
Viticulture में क्या है? Cultivation of grapes.
हम्म।
हाँ, मतलब वो जो वाइन यार्ड होते हैं ना, जहाँ पर वो अंगूर की खेती करते हैं, उसे विटीकल्चर कहते हैं। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर में आ गया growing vegetables, flowers and fruits for commercial use. अच्छा, इसमें एक चीज़ ये मेंशन नहीं किया हुआ है कि चाय की खेती को किस में रखेंगे, मेरे ख्याल से वो हॉर्टिकल्चर में ही रखेंगे उसको। फिर
हाँ, बेसिक यूज तो वही है।
चाय की खेती करना, काजू की खेती करना, मसाले की खेती करना, ठीक है।
हम्म।
फार्म सिस्टम, Agriculture और farming can be looked at as a system. Agriculture, खेती करना या farming करना, इसको एक सिस्टम के तौर पर कहा जा सकता है, एक व्यवस्था के तौर पर कहा जा सकता है, क्योंकि इसमें आ, कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं कि पहले आपको ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, है ना। उसमें कई जगहों पर थोड़ा सा लोगों को प्लानिंग करनी होती है, दिमाग लगाना होता है, कैलकुलेशन करना होता है। कई चीज़ों में होता है कि अगर ऐसा मौसम हो तो ऐसे स्टेप उठाने हैं, वैसा मौसम हो, वैसी मिट्टी हो तो ऐसे स्टेप उठाने हैं। The important inputs are seeds, fertilizers, machinery and labour. Some of the operations involved are ploughing, sowing, irrigation, weeding and harvesting. The output from the system include crops, wool, dairy and poultry product. तो इसमें ये चीज़ें बताई गई ना, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। तो इनपुट में क्या है कि मशीनरी का इस्तेमाल होता है, हमें बीज डालना होता है और समय समय पर हमें फर्टिलाइज़र डालने होंगे, मैन्योर भी डालने हो सकते हैं। तो ये चीज़ें खेतों में डालना होता है या खेत के साथ में इस्तेमाल करना होता है। और प्रोसेस में क्या है, प्रोसेस में है खेत में हल चलाना, बीज बोना, सिंचाई करना, उसमें से खरपतवार को निकालना और जब अनाज तैयार हो जाए तो उसे काट करके ले जाना, हार्वेस्टिंग।
हम्म।
और आउटपुट का मतलब क्या है कि जब आपके पास में फसल कट करके आ जाती है, है ना, जहाँ पर अब हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या मंडी में बेच सकते हैं।
फिर इंडस्ट्री में जाती है।
हाँ, अब देखो इसमें फिजिकल इनपुट क्या है, सूरज की धूप, बारिश से उसको जो नमी मिल रही है खेत को, इरिगेशन हो रहा है, और सूरज से जो टेम्परेचर मिल रहा है वो भी है।
हम्म।
अच्छा, ज़मीन से उसे मिनरल्स मिलता है। ये सारा हो गया फिजिकल इनपुट। और ह्यूमन सपोर्टेड इनपुट क्या है कि भाई आदमी को ही तो खेती करनी होगी, हल चलाना होगा, हाँ, जैसे कि उसमें किसी पेस्टिसाइड का छिड़काव करना होगा, उसे मेहनत करनी होगी, उसे मशीनरी इस्तेमाल करनी होगी, उसे केमिकल फर्टिलाइज़र खेत में डालना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये ह्यूमन इनपुट हो गया। इनपुट को दो हिस्से में बांटा गया। Types of farming. Farming is practised in various ways across the world depending upon the geographical conditions, demand of produce, labor and labor of level of technology. Farming can be classified into two main types. These are subsistence farming and commercial farming. तो खेती को इन लोगों ने दो हिस्से में बांटा है, सबसिस्टेंस farming और कमर्शियल farming. ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि जहाँ की बात हो रही है वहाँ पर ज़मीन कैसी है, किसान कैसा है, एक एक किसान के हिस्से में कितनी ज़मीन है, वो उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होती है या कम मेहनत करनी होती है, उसके पास खेत का एरिया बहुत बड़ा है या छोटा है।
हम्म।
अब देखो सबसिस्टेंस farming क्या कहता है। This type of farming is practice to meet the needs of the farmers family. इसमें आमतौर पर यह होता है कि किसान बस उतनी ही खेती करता है जिससे उसके परिवार को ज़रूरत हो।
जितना फैमिली को चाहिए।
साल भर में उसे पाँच क्विंटल गेहूँ चाहिए, साल भर में उसे तीन क्विंटल धान चाहिए, चावल चाहिए, साल भर में उसे एक क्विंटल दलहन चाहिए, या हर मौसम में अलग अलग आलू, प्याज, हरी सब्जी चाहिए, तो वह वो बस उतनी ही खेती करेगा।
थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर लेगा पैसे के लिए और क्या।
हाँ हाँ। Traditionally low levels of technology and household labour are used to produce on small output. तो ऐसे में ये होता है कि ये लोग आमतौर पर इनके पास में ज़्यादा संसाधन रिसोर्स नहीं होता, जो घरेलू टेक्नोलॉजी और घरेलू मैन पावर अवेलेबल है, चार आदमी छः आदमी, उतने से ही ये मेहनत करते हैं और ज़मीन के छोटे टुकड़े में खेती करते हैं। वैसे सबसिस्टेंस farming को आगे भी दो हिस्से में बांटा जा सकता है, एक है इंटेंसिव सबसिस्टेंस और दूसरा है primitive subsistence farming. Intensive subsistence farming में क्या होता है? The farmer cultivates a small plot of land using simple tools and more labour. इसमें ध्यान देने वाली बात है स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड, ठीक है, सिंपल टूल्स, जो घरेलू टूल्स उसके पास मौजूद है, जो परिवार में पहले से आया है, और लेबर, इसमें लेबर मेहनत, फिजिकल लेबर ज़्यादा करना होगा क्योंकि उसके पास में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मशीनें नहीं होती हैं।
हम्म। तभी तो है इंटेंसिव सिस्टम।
हम्म हम्म। Climate with large number of days with sunshine and fertile soils permit growing of more than one crop annually on the same plot. अब ऐसे में क्या होता है कि आ, मतलब जो जलवायु की स्थिति है वो भी देखना होता है, और इसमें यह भी है कि उसको ज़्यादा दिनों तक धूप चाहिए, आ, मिट्टी की फर्टाइल कैपेसिटी क्या है वो भी इसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, जिससे ऐसा हो सकता है कि उस ज़मीन से साल भर में एक फसल निकाला जा सके या ज़्यादा निकाला जा सके। ऐसे में क्या होता है कि rice is the main crop. इस तरह की खेती में वो लोग आमतौर पर धान की खेती करते हैं। Other crops include wheat, maize, pulses and oil seeds. मतलब गिनी चुनी चार पांच फसलें होती हैं जो इस तरह की खेती में वो लोग निकालते हैं। Intensive subsistence agriculture is prevalent in the thickly populated areas of the monsoon regions of South, South East and Asia. अब इस तरह की खेती के लिए भी कुछ आ, वो एरिया है जहाँ पर बहुत घनी आबादी है। घनी आबादी है तो वहाँ पर लोगों के हिस्से में ज़मीन कम होती है। मतलब एक किलोमीटर में ज़्यादा लोग रह रहे हैं तो स्वाभाविक है कि जो ज़मीन की का टुकड़ा है, खेती का ज़मीन है, वो ज़्यादा लोगों में बट जाएगा तो वो छोटा छोटा टुकड़ा होगा। और ये जो एरिया होता है ये आम तौर पर बरसात वाले एरिया में है, मानसून रीजन में है, जैसे कि साउथ में, साउथ ईस्ट में और ईस्ट एशिया में, पूर्वी एशिया में। अब दूसरा टाइप है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture. इसमें क्या होता है, include shifting cultivation and nomadic herding. इसमें वो चीज़ें भी शामिल हैं जिसमें लोग एक बार खेती करते हैं फिर अगले बार किसी दूसरी ज़मीन पर खेती करते हैं, या एक बार एक, दो तीन साल तक एक ज़मीन पर खेती करते हैं फिर उसे छोड़ देते हैं, फिर वो नई ज़मीन पर खेती करते हैं।
फिर नई जमीन
और इसमें नोमैडिक हर्डिंग की भी बात है। नोमैडिक हर्डिंग का मतलब ये है कि ऐसे लोग जो एक जगह पर लगातार नहीं रहते, आ, मतलब बंजारे लोग जिनके पास में चालीस पचास जानवर होते हैं।
ट्रैवलर।
अब एक जगह पर जितना चारा अवेलेबल है उस हिसाब से वो तीन महीना, छः महीना, आठ महीना रहेंगे, वहीं पर ज़मीन के टुकड़े पर खेती वेती कर लेंगे, जानवरों को खिला लेंगे। और जब लगेगा कि अब वहाँ की ज़मीन से या वहाँ पर और चारा अवेलेबल नहीं है तो वो आगे के शहर में, आगे के गांव में मूव कर जाते हैं। Shifting cultivation is practised in the thickly forested areas of Amazon basin, tropical Africa, parts of South East Asia and North East India. Shifting cultivation कहाँ होता है ये देखो।
हैं।
उघड़ गया है इसमें कहीं अपने मने निकल गया। ये सब नकली है ना, जो पैंट पहनते हैं वो सब नहीं है।
These are the areas of heavy rainfall and quick regeneration of vegetation. ये ऐसा जगह होता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है और घास फूस पतवार वगैरह या चारा वगैरह अपने आप और जल्दी जल्दी उगता है।
A plot of land is cleared by felling the trees and burning them. यहाँ पर ऐसे करते हैं लोग कि एक ज़मीन मार्क कर लेते हैं और वहाँ पर जितना भी पेड़ पौधा उगा हुआ है, जंगल उगा हुआ है, उसे वो काट करके गिरा देते हैं और जला देते हैं। फिर उसकी राख को वहाँ की मिट्टी में मिला देते हैं और फिर उस ज़मीन पर वो उगाते हैं, कॉटन उगाते हैं, मकई उगाते हैं, पोटैटो उगाते हैं, ये सब चीज़ें उगाते हैं। After the soil loses its fertility, और ऐसा होता है कि दो बार, चार बार, छः बार, पाँच साल में, तीन साल में उस ज़मीन की उर्वरक क्षमता कम हो जाती है। वहाँ पर खेती करने पर ज़्यादा अनाज पैदा नहीं होता या हर साल पिछले साल से कम अनाज पैदा होता है। तो वो हम्म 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 हाँ, या वो भी मतलब जो सॉइल है वो बहुत फर्टिलाइज नहीं होती, फर्टाइल नहीं होती, ऐसा भी हो सकता होगा।
क्योंकि हद से ज़्यादा करने से सॉइल वीक हो जाती है। हम्म।
तो ऐसे में फिर वो नया खेत बनाते हैं, फिर से वो पेड़ों को काटेंगे, जलाएंगे, खेती करेंगे। तो इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं। इसका एक और भी नाम दिया गया है, स्लैश एंड बर्न Agriculture. ठीक है, काटो और जलाओ।
हम्म।
नोमैडिक हर्डिंग में क्या होता है, वो जैसा कि मैंने बताया कि इसमें बंजारे लोग होते हैं, इनका अपना कोई परमानेंट रेजिडेंस नहीं होता। It is practised in the semi arid and arid regions of Sahara, Central Asia and some parts of India like Rajasthan and Jammu and Kashmir. तो इसमें जिन जगहों का नाम हम लोग ले रहे हैं वहाँ पर वेदर का एक्सट्रीम कंडीशन होता है, जैसे सहारा और सेंट्रल एशिया। सहारा के बारे में क्या है, वो रेगिस्तानी एरिया है, सैंडी सॉइल है, वहाँ पर पानी की अवेलेबिलिटी कम होगा, इरिगेशन की सुविधा कम होगी।
हम्म।
उसी तरीके से राजस्थान में वहाँ भी रेगिस्तान है, बारिश कम होती है, वाटर लेवल डाउन है, पानी की दिक्कत होती है। अब जम्मू और कश्मीर है, वहाँ भी एक्सट्रीम कंडीशन है। वहाँ पर क्या एक्सट्रीम कंडीशन है कि साल भर के छः से ज़्यादा महीनों में वहाँ पर ठंड पड़ती है और बर्फीला इलाका होता है, तो वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा खेती नहीं हो सकती। तो वहाँ क्या होता है कि in this type of farming herdsmen move from place to place with their animals for fodder and water. Fodder का मतलब है चारा। तो ऐसी जगहों पर ये जो चरवाहे लोग होते हैं वो अपने जानवरों के साथ में एक जगह से दूसरी जगह वो, वो चलते रहते हैं। एक जगह पर उसको पानी मिला, चारा माल मिला, तो वहाँ पर वो हफ्ते दस दिन, एक महीना, दो महीना रुक जाएंगे। फिर चारा खत्म हो गया तो वो अपने जानवरों को लेकर के आगे चले जाएंगे।
नहीं तारे की में।
हाँ, this type of movement areas arises in response to climatic constraints and terrain. अब ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि भाई वहाँ पर जलवायु की स्थिति कैसी है और वो जगह कैसी है, लिविंग कंडीशन कैसा है, मतलब वो बहुत ज़्यादा जंगल है क्या, बहुत ज़्यादा पानी है क्या, इस तरह की बातें।
Sheep, camel, yak and goats are most commonly reared. They provide milk, meat, wool, hides and other products to the herders and their family. तो इन क्षेत्रों में ना भेड़, ऊँट, याक या बकरियों का पालन करते हैं ये लोग, और इससे उन्हें क्या मिलता है? दूध मिलता है, मीट मिलता है, ऊन मिलता है, छिपने की जगह या कपड़े वगैरह भी मिलते हैं इनको, जो इनकी फैमिली के लिए चाहिए होता है। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा ये सारा कुछ जो वो सबसिस्टेंस farming के बारे में था। अब दूसरा हिस्सा है कॉमर्शियल farming. तो इसमें नाम से ही क्लियर है कि ये बिजनेस पर्पस के लिए होता है, व्यावसायिक पर्पस के लिए होता है कि हम खेती जो करेंगे वो सिर्फ उतना ही नहीं करेंगे जिससे हमारे खाने पीने की ज़रूरत पूरी हो जाए।
हम्म।
हमें अपने फैमिली के लिए अगर पैसे चाहिए या कुछ और भी Resources खरीदने को हैं तो हम उसमें इतनी खेती करेंगे कि खाने के पीने के बाद में जो बच जाएगा तो मंडी में बेच करके उसके बदले में हम रेवेन्यू पैसे कलेक्ट करेंगे।
हम्म।
In commercial farming crops are grown and animals are reared for sale in market. इसमें आमतौर पर मार्केट में बेचने के लिए ही ये काम होता है। The area cultivated and the amount of capital used is large. Most of the work is done by machines. Commercial farming includes commercial grain farming, mixed farming and plantation agriculture. इसमें क्या होता है कि जो खेती होती है उसमें खेत का एरिया बड़ा होता है और इसमें बड़े पैमाने पर ज़्यादा पूंजी लगानी होती है, अलग से पैसे भी लगाने होते हैं खेती के लिए।
हम्म।
हाँ, पैसे क्यों लगाएंगे? हम बड़ी बड़ी मशीन यूज़ करेंगे, लेबर इकट्ठा करेंगे, अच्छी क्वालिटी का बीज डालेंगे, समय समय पर उसमें हम फर्टिलाइज़र डालेंगे। अगर बारिश से सही सही पानी नहीं मिला तो हम पैसे खर्च करके बोरिंग पंप सेट के ज़रिए पानी पटाएंगे। मतलब बड़े पैमाने पर खेती होती है इसमें। Commercial farming includes commercial grain farming, mixed farming and plantation agriculture. तो इसमें अनाज की उपजाने के लिए करते हैं मिक्स्ड farming, मतलब अनाज और सब्जी वो दोनों चीज़ें उगाएंगे। और तीसरा होता है प्लांटेशन Agriculture. प्लांटेशन Agriculture में इसमें बात होगी चाय बागान के बारे में, वाइन यार्ड्स के बारे में, मसालों की खेती के बारे में, या कुछ एक स्पेशल फल वगैरह के बारे में भी। In commercial grain farming crops are grown for commercial purpose. Wheat and maize are grown commercially grown grains. तो इसमें आमतौर पर अनाज की खेती हम लोग करते हैं, कॉमर्शियल पर्पस के लिए ही करते हैं। इसमें भी गेहूं और मकई की खेती ज़्यादा होती है। जैसे तुम्हें याद होगा कि जब हम लोगों ने इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture की बात की थी, जहाँ पर खेत का टुकड़ा छोटा होता है और लोग अपने घर में इस्तेमाल के लिए ही अनाज उपजाते हैं, तो उसमें धान की खेती, राइस की खेती वो मेन क्रॉप था। यहाँ पर कॉमर्शियल ग्रेन farming में मकई और गेहूँ ये मेजर क्रॉप है, ये मेन क्रॉप है।
हम्म।
ठीक है, अब ये कहाँ खेती होती है इस तरीके से? तो ये होता है temperate grasslands of North America, Europe और एशिया में, जहाँ पर बड़े-बड़े घास के मैदान हैं। These areas are sparsely populated. यहाँ पर आबादी बहुत घनी नहीं होती, खेत के टुकड़े, ज़मीन के टुकड़े बड़े-बड़े होते हैं और आबादी कमज़ोर होती है। वहाँ पर एक किलोमीटर में लोगों के रहने की संख्या कम होती है, डेंसिटी कम होती है। वहाँ पर खेत जो होते हैं ना वो बहुत बड़े-बड़े होते हैं, वो हो सकता है सौ हेक्टेयर का एक प्लॉट हो, दो सौ हेक्टेयर का एक प्लॉट हो। Severe winter restrict the growing season and only a single crop can be grown. यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कुछ जगहों पे कि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती हो तो साल भर में लोग एक ही फसल निकाल पाते हों।
हम्म।
In mixed farming the land is used for growing food and fodder crops and rearing livestock. Mixed farming में क्या होता है कि ज़मीन का इस्तेमाल वो करते हैं, हम्म, खाने से संबंधित चीज़ों को उगाने के लिए, चारा उगाने के लिए और जानवरों के पालन करने के लिए। It is practised in Europe, western, eastern USA, Argentina, South East Australia, New Zealand and South Africa. तो इन क्षेत्रों को भी हम लोग मैप में सही से लोकेट कर सकते हैं। अब देखो plantations, plantation agriculture. Plantations are a type of commercial farming where single crop of tea, coffee, sugar cane, cashew, rubber, banana और cotton are grown. Large amounts of labour and capital are required. The produce may be processed on the farm itself or in nearby factories. The development of a transport network is thus essential for such farming. Major plantations are found in the tropical regions of the world. Rubber in Malaysia, coffee in Brazil, tea in India and Sri Lanka are some examples. तो प्लांटेशन farming में क्या होता है कि इसमें साल भर में एक ही फसल उगाते हैं, जैसे कि चाय, कॉफ़ी, गन्ना, काजू, रबर, केला या कपास। इसमें बड़ी मात्रा में, हेवी अमाउंट में लेबर चाहिए होता है, बड़ी पूंजी लगानी होती है और इसमें जो फसल तैयार होती है हो सकता है कि उसको प्रोसेस करने का ऑप्शन वहीं पर खेत के पास, फार्म के पास ही अवेलेबल हो या आसपास की फैक्ट्री में भेजना होता है। तो ऐसे में एक अच्छा ट्रांसपोर्ट नेटवर्क भी चाहिए होता है जहाँ पर आप उपजी हुई फसल को फार्म से फैक्ट्री तक भेज सकें।
अब बड़ा-बड़ा प्लांटेशन farming का जो काम होता है वो कहाँ पे होता है? वो है ट्रॉपिकल रीजन्स में, जैसे कि रबर मलेशिया में होता है rubber plantation, coffee plantation Brazil में है, और चाय का जो प्लांटेशन का काम है ये इंडिया और श्रीलंका में बड़े पैमाने पर है। अब हम लोग पढ़ेंगे मेजर क्रॉप्स। जैसे यहाँ हम लोग बात करें ना तो हाजीपुर में भी केले की खेती इसी तरीके से होती है।
हाँ हाँ बहुत ज़्यादा होती है।
और गन्ने की खेती के बारे में पढ़े ही हैं, तुम जानते ही हो उत्तर प्रदेश में गन्ने की खेती बहुत होती है, जहाँ साल भर में एक बार वो गन्ना ही लगाते हैं और वो कैश क्रॉप है। A large variety of crops are grown to meet the requirement of growing population. Crops also supply raw material for agro-based industries. Major food crops are wheat, rice, maize and millets. Jute and cotton are fiber crops. Important beverage crops are tea and coffee. अब यहाँ हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि भाई हाँ खेती वाली बात तो है, लेकिन आमतौर पर लोग कौन-कौन सी फसल, कौन-कौन सी फसल, कौन-कौन सा अनाज ज़्यादा उपजाते हैं, तो उसमें क्या है, गेहूँ है, धान है, मकई है और मिलेट्स हैं। जूट और कॉटन भी इसी तरह के क्रॉप में शामिल किया गया है, चूँकि ये भी बड़े पैमाने पर होता है। और जैसे यूपी और महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ शुगर केन भी बड़ा क्रॉप में गिना जाएगा। और प्लांटेशन की बात करें तो चाय और कॉफ़ी का भी बहुत बड़े पैमाने पर खेती होती है। Rice, rice is the major food crop of the world. पूरी दुनिया में धान की खेती सबसे ज़्यादा होती है। अभी अभी मैंने आजकल के अखबार में पढ़ा कि चाइना ने इस बार भारत से बहुत सारा चावल खरीदा है। इसकी दो बातें हैं कि पीछे के तीन चार साल से चाइना में धान की खेती कम हो पा रही है, आ, किसी न किसी वजह से उतना ज़्यादा उपज नहीं हो पा रहा है।
हाँ।
दूसरी बात है, आ, चाइना के लिए भारत का आ, धान खरीदना, राइस खरीदना इसलिए आसान है कि इसका बाउंड्री मतलब आसपास में ही है, नेबरिंग कंट्री है।
जुड़ा है।
और दूसरी बात है भारत का जो चावल है ना वो सस्ता भी है,
हम्म।
इसलिए भी चाइना इस बार यहाँ से खरीद रहा है।
करेंसी कमज़ोर है।
हम्म, अब ये देखो कि ये जो है ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में बड़े पैमाने पर खाने के लिए इस्तेमाल होता है। Rice needs high temperature, high humidity and rainfall. धान की खेती कहाँ पे होगी? जहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है, ज़्यादा ह्यूमिड इन्वायरमेंट होता है और साथ में बारिश भी खूब होती है। जैसे ये कहाँ पे होगा? बिहार में होगा, बंगाल में होगा, उड़ीसा में होगा। बंगाल में तो धान की ऐसी भी फसलें हैं कि वो एक ही खेत से साल भर में तीन तीन बार खेती करते हैं, जबकि बिहार में एक बार लोग उस खेत से धान की खेती करते हैं और एक बार गेहूं की खेती करते हैं।
हम्म।
अच्छा, यहाँ पर अगर हम बात करें धान की, तो धान क्या है? वो रबी क्रॉप है या खरीफ क्रॉप है?
धान।
हाँ, खरीफ क्रॉप वो क्रॉप होता है जो हम जून जुलाई के महीने में लगा महीने में लगाते हैं और नवंबर महीने में काटते हैं।
हम्म।
दूसरी बात कि ऐसी फसल के लिए बारिश चाहिए होता है, अक्टूबर नवंबर में ही।
नहीं, अक्टूबर में काटते हैं। हम्म।
तो ये खरीफ क्रॉप है। और अभी नवंबर के महीने में लोग गेहूं लगाएंगे और मार्च में काटेंगे होली के समय।
अच्छा।
तुम्हें याद होगा कि जब हम लोग यूपी में थे तो वहाँ भी जो किसान थे वो इस समय में गन्ना काटते थे और जल्दी काट करके बेच लेना चाहते थे, क्योंकि वो लोग गेहूं लगाते हैं इस समय में। तो गेहूं क्या कहलाएगा?
हम्म।
वो रबी क्रॉप हो जाएगा। और धान क्या होगा? वो खरीफ क्रॉप होगा।
खरीफ क्रॉप।
It grows best in alluvial clayey soil which can retain water. ये अलूवियल क्लेई सॉइल में उपजता है जो पानी को ज़्यादा दिनों तक अपने अंदर एब्जॉर्ब करके रख सकती है। China leads in the production of rice followed by India, Japan, Sri Lanka and Egypt. तो चाइना दुनिया का सबसे बड़ा राइस उत्पादन करने वाला देश है। उसके बाद दूसरे नंबर पर India, Japan, Sri Lanka and Egypt.
तो काहे खरीदा वो?
तो इसलिए खरीद रहा है ना कि उस देश की आबादी भी तो बहुत ज़्यादा है, हो सकता है उसके पॉपुलेशन को मीट करने के लिए उतना चावल वहाँ न उपजा हो। ठीक है। In favourable climatic conditions as in West Bengal and Bangladesh, two to three crops are grown in a year. मैंने कहा था ना कि बंगाल के बारे में, अब यहाँ भी लिखा है कि बंगाल और बांग्लादेश में अगर मौसम साथ दे तो वहाँ के किसान एक ही खेत से दो दो तीन तीन फसल उपजा लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ धान।
हम्म।
Wheat Wheat requires moderate temperature and rainfall during growing season and bright sunshine at the time of harvest. गेहूं की खेती के लिए मॉडरेट टेम्परेचर चाहिए और बारिश भी आ, मतलब ठीक ठाक मध्यम मात्रा में चाहिए। और इसका ग्रोइंग सीजन के समय में, मतलब जब पौधा बढ़ रहा होता है तब इसे अच्छी खासी धूप चाहिए होती है। तो सोचो जब नवंबर दिसंबर में लोग लगाएंगे और जनवरी और फरवरी फरवरी महीने में इसे अच्छी धूप चाहिए होगी, है ना।
हम्म।
मतलब कटाई के समय में, कटाई होने से महीना भर पहले, जब काटते कब है, मार्च महीने में, तो उस समय में अच्छी धूप खिलनी चाहिए, नहीं तो इसका फसल कमज़ोर हो सकता है। It thrives best in well drained loamy soil. Wheat is grown extensively in USA, Canada, Argentina, Russia, Ukraine, Australia and India. In India it is grown in winter. तो गेहूं की खेती सबसे ज़्यादा होती है अमेरिका में, कनाडा में, अर्जेंटीना में, रसिया में, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया में। भारत में इसकी खेती विंटर में होती है, क्योंकि भारत थोड़ा सा गर्म देश है ना,
वहाँ पे कॉर्न वीट भी बहुत होता है। हम्म, वहाँ पे कॉर्न मीट भी बहुत खाते हैं लोग सब।
हम्म हम्म। अब जैसे ऐसा कहा जाता है भारत के बारे में कि 1950-60 के समय में यहाँ पर गेहूं का बहुत सारा बीज मंगाया गया था अमेरिका से, वहाँ से हो सकता है हाइब्रिड वेराइटी का मंगाया गया हो, और उसके बाद से अपने देश में धान की खेती, ये गेहूं की खेती बढ़ी है।
मक्के का आटा तो उन्हीं लोगों ने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में।
मिलेट्स में क्या क्या आता है? मिलेट्स में आता है ज्वार बाजरा। They are also known as coarse grains and can be grown on less fertile and sandy soils. तो ज्वार बाजरा लोग बलुई मिट्टी में भी उपजा सकते हैं, कम फर्टाइल मिट्टी में भी खेत में उपजा सकते हैं।
सैंडी सॉइल में पानी जल्दी नीचे चला जाता है और फिर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है वो।
हम्म, चला जाता है क्योंकि हाँ हाँ। It is a hardy crop that needs low rainfall and high to moderate temperature and adequate rainfall. Jowar, bajra and ragi are grown in India. Jowar, bajra, ragi का मतलब है, अ, रागी का मतलब है, रागी का मतलब मैं भूल गया, नहीं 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 नहीं, उसका हिंदी में बड़ा बढ़िया, मड़ुआ, मड़ुआ बोलते हैं।
सर्च कर लीजिए।
Other countries are Nigeria, China and Niger.
खाते हैं वो।
तो देखो मिलेट्स, ज्वार, बाजरा और मड़ुआ की खेती के लिए क्या है कि कम फर्टाइल मिट्टी भी चलेगा, बलुई मिट्टी भी चलेगा, साथ में इसमें बहुत ज़्यादा बारिश की भी ज़रूरत नहीं होती, इसका मतलब इसको बहुत ज़्यादा सिंचाई की भी ज़रूरत नहीं होती। ठीक ठाक पानी बरस जाए और मीडियम, ज़्यादा गर्मी न ठंडा, वैसा टेम्परेचर रहे तो भी इसकी खेती हो सकती है। अब आगे हम लोग पढ़ रहे हैं मेज, मकई के बारे में। Maize requires moderate temperature, rainfall and lots of sunshine. It needs well drained fertile soils. Maize is grown in North America, Brazil, China, Russia, Canada, India and Mexico. मकई को मॉडरेट टेम्परेचर चाहिए, ठीक ठाक पानी चाहिए और धूप भी खूब सारा चाहिए, लेकिन इसको, इसकी मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जहाँ पर पानी ज़्यादा दिनों तक टिके ना, पानी से सिंचाई हो और बह करके आगे निकल जाए। ये अमेरिका में, ब्राज़ील में, चाइना, रसिया, कनाडा और इंडिया और मेक्सिको में उपजाया जाता है। अमेरिका वगैरह में या उन देशों में तो मकई की खेती इसलिए भी ज़्यादा करते हैं कि वहाँ वो लोग सुअर पालन करते हैं, तो सुअर को भी खिलाते हैं।
अरे वहाँ बेकन बहुत खाते हैं वो लोग, बेकन सबसे ज्यादा खाते हैं, कुछ के भी साथ खा सकते हैं वो लोग।
हम्म हम्म हाँ। कॉटन, कपास। Cotton requires high temperature, light rainfall, 210 frost free days and bright sunshine for its growth. कपास की खेती के लिए क्या चाहिए कि ज़्यादा गर्मी चाहिए, हल्की बारिश चाहिए, 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज मतलब 210 दिन में ये कपास की फसल तैयार होती है। 210 दिन का मतलब क्या है, 7 महीने में जाकर के एक फसल निकलेगी।
ठीक है, अब इसकी खेती कहाँ होती है? It grows best on black and alluvial soils, black काली मिट्टी में। China, USA, India, Pakistan, Brazil and Egypt are the leading producers of cotton. ये ऐसे देश हैं जहाँ पर कपास की खेती ज़्यादा होती है।
तो वहीं से सेल होता है कपड़े के लिए।
हाँ, वहाँ बिल्कुल बिल्कुल। It is one of the main raw material for the cotton textile industry. सूती कपड़ों के लिए इसी पौधे के कपास की ज़रूरत होती है। Jute, jute was also known as the golden fibre. It grows well on alluvial soil and requires high temperature. Jute को गोल्डन फाइबर के नाम से भी कहा जाता था। ये जैसे बंगाल में जूट की बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हैं, मुझे लगता है वहाँ इसकी खेती भी ज़्यादा होती होगी। इसके लिए अलूवियल सॉइल चाहिए और ज़्यादा गर्मी चाहिए, बारिश भी खूब होनी चाहिए और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए। This crop is grown in the tropical areas. India and Bangladesh are the leading producers of jute. ये ट्रॉपिकल रीजन में ज़्यादा उपजाया जाता है, भारत और बांग्लादेश, और बांग्लादेश से सटा हुआ अपना ये है ना बंगाल, पश्चिम बंगाल, तो डेफिनेटली बंगाल में भी इसकी खेती ज़्यादा होती है, तभी तो सबसे ज़्यादा जूट इंडस्ट्री वहीं लगा हुआ है। Coffee, coffee requires warm and wet climate and well drained loamy soil. Hill slopes are more suitable for growth of this crop. Brazil is the leading producer followed by Colombia and India. Coffee के प्लांटेशन के लिए गर्म मौसम चाहिए और बारिश भी अच्छी खासी होनी चाहिए, लेकिन वहाँ की मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जो लोमी सॉइल हो, साथ में वहाँ पर पानी जड़ों में टिके ना, वो बह जाए। इसके लिए हिल स्लोप्स, पहाड़ियाँ ज़्यादा अच्छी जगह होती हैं। और ब्राज़ील इसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, उसके बाद नंबर आता है कोलंबिया और इंडिया का। अब हम लोग अगला देखेंगे वो क्या है, टी, चाय के बारे में। Tea is a beverage crop grown on plantation. इसका भी प्लांटेशन तरीके से ही खेती होती है, चाय के बागान। अच्छा, तुम्हें याद है जब हम लोग वहाँ बिनसर गए थे और उसके ऊपर एक जगह पे गए थे, तो वहाँ तुम्हारा चाय बागान में फ़ोटो खिंचवाया था, जो दो तीन चार दिन पहले मैंने फेसबुक पर भी डाला था।
ना ना ज्यादा ठीक से याद नहीं आ रहा।
अरे सबसे ऊपर जो गए थे हम लोग,
नहीं, कोई हिल टॉप था कोई।
हम्म, कौ कौ से नाम था उसका,
हाँ वही। नहीं, वो माउंटेन में ही शायद उसका होता था।
कसौनी, कौसानी, ऐसा कुछ नाम था।
नहीं, मुझे तो मिर्ची वाला याद है जहाँ पे मिर्ची खूब farming होती थी।
<laughs>
और फिर उस टाइम हम लोग खो गए थे एप्पल के पेड़ के आसपास।
This requires cool climate and well distributed high rainfall throughout the year for the growth of its tender leaves.
अब इसमें कितने पेज बचे हैं इस चैप्टर में?
बाकी कल पढ़ाइएगा।
नहीं, खत्म ही हो जाएगा, ये हो जाएगा खत्म।
हाँ।
हाँ, दो पन्ने तो हैं। इसमें दो एग्जाम्पल बताया गया है कि एक यूएसए के फार्म की चर्चा की गई है और एक इंडिया के फार्म की चर्चा की है।
टाइम देखिए।
तो नेचुरली यूएसए में जो फार्म होगा वो बड़ा होगा और इंडिया का जो खेत होगा वो छोटा होगा। तो कॉफ़ी के बारे में कहते हैं, कॉफ़ी नहीं चाय के बारे में। It needs well drained loamy soil and gentle slopes. इसमें आ, थोड़ा सा सीढ़ीदार भी होता है खेत। Labour in large number it requires to pick the leaves. Kenya, India, China, Sri Lanka produce the best quality tea in the world. तो ये कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर अच्छी अच्छी चाय की वैरायटी की खेती होती है।
नहीं, हमारे यूएसए में ज़्यादा नहीं होती है खेती।
यूएसए का नाम है कहाँ इसमें? केन्या, इंडिया, चाइना, श्रीलंका।
नहीं, आप अभी बोले ना, वो इंडिया में ज़्यादा फार्मर्स हैं उस कंट्री से, बहुत ज़्यादा फार्मर्स हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। आ, अगला टॉपिक है agricultural development. Agricultural development refers to efforts made to increase farm production in order to meet the growing demand of increasing population. This can be achieved in many ways, such as increasing the cropped area, the number of crops grown, improving irrigation facilities, use of fertilizer and high yielding variety of seeds. Mechanism of mechanization of agriculture is also another aspect of agricultural development. The ultimate aim of agricultural development is to increase food security. अब बात है खेती में लोग तरह तरह का विकास का काम कैसे कर रहे हैं और ऐसा कर क्यों रहे हैं। खेती की ज़रूरत क्या है? खेती की सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि पूरी दुनिया की आबादी जो हर साल बढ़ रही है, तो पूरी आबादी के खाने के लिए खाने की चीज़ें, अनाज, सब्जियां, फल उसको मिलता रहे। तो इसीलिए लोग कोशिश करते हैं कि हाँ हमारे खेत से ज़्यादा से ज़्यादा अनाज उपजे। अगर इस खेत से पिछले साल पाँच क्विंटल गेहूँ उपजा है तो लोग कोशिश करते हैं कि इस साल छः क्विंटल उपजे, सात क्विंटल उपजे, ऐसा करके।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों के लिए क्या होता है कि वो कोशिश करते हैं कि उनके पास में जो सिंचाई की सुविधा है उसको बेहतर करें, उसमें बढ़िया फर्टिलाइज़र यूज़ करें, उसमें ऐसे बीज का इस्तेमाल करें जिससे कि ज़्यादा फसल तैयार हो। साथ में वो लोग ये भी कोशिश करते हैं कि कम से कम लेबर लगे, कम से कम पैसा लगाना पड़े, अच्छी वैरायटी का बीज डालें और लेबर बचाने के लिए वो उसमें बड़ी बड़ी मशीनों का भी इस्तेमाल करते हैं। वैसे अभी भी बहुत सारे देशों में जहाँ पर प्लांटेशन का काम होता है या खेती की शुरुआत करने की बात होती है, बीज डालने का काम होता है, तो हल वगैरह चलाने का काम तो मैकेनिकल हो जाएगा, बीज डालने वाला काम भी कुछ हद तक मैकेनिकल हो जाएगा, लेकिन धान की बुआई के लिए अभी भी कोई मशीन उगी नहीं है, बनी नहीं है। धान की बुआई अभी भी मैनुअली होती है, लोग कीचड़ वाले पानी में हाथों से ऐसे ऐसे बोते हैं।
नहीं, वो वैसे ही होगा ही।
हम्म
वो ऐसे अगर होने लगा तो फिर कुछ ना कुछ खराबी हो ही जाएगी।
हम्म और कुल मिलाकर के एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट की बात इस चीज़ के लिए है, उसका मेन एम यही है कि ताकि इतना अनाज उपज सके जो पूरी देश मतलब पूरी दुनिया की आबादी का पेट भर सके। Agriculture has developed at different places in different parts of the world. Developing countries with large populations usually practice intensive agriculture where crops are grown on small holdings as like in India. जो भी विकासशील देश हैं, ठीक है, larger holdings are more suitable for commercial agriculture as in USA, Canada and Australia. तो अगर इसमें से हम अमेरिका को छोड़ दें तो कनाडा और ऑस्ट्रेलिया ऐसे देश हैं जिनकी आबादी का जो घनत्व है, डेंसिटी है, वो कम है और वहाँ पर खेती की ज़मीनें बड़ी बड़ी हैं, तो वहाँ पर नेचुरली कॉमर्शियल Agriculture हो सकता है। With the help of two case studies of farms, one from India and other from the USA, let us understand about agriculture in the developing and developed country. तो अब इसमें आगे हम लोग देखेंगे दो केस स्टडीज है, एक भारत के खेती का है और दूसरा यूएसए की खेती का है, जिससे ये समझ में आएगा कि एक विकासशील देश में खेती कैसे होती है और एक विकसित देश as like America, Canada, England में खेती कैसे होती है। तो पहला है ए फार्म इन इंडिया, ठीक है। अब देखो इसमें डिस्क्रिप्शन को देखो। There is a small village Adilabad in Ghazipur district of Uttar Pradesh. Munna Lal is a small farmer in this village who has a farm land of about 1.5 hectare. यहाँ पर ध्यान दो, इसके पास खेती की ज़मीन कितनी बड़ी है, 1.5 हेक्टेयर, डेढ़ हेक्टेयर का ही है, ठीक है ना, बहुत कम हुआ।
वो ज़्यादा नहीं हुआ।
His house is in the main village, उसका घर भी गांव में ही है। He purchases high yielding varieties of the seeds from the market every alternate year. हर दूसरे साथ वो हर अल्टरनेट ईयर में एक साल छोड़ करके वो अच्छी वेराइटी का बीज खरीदता है और आ, उसी से खेती करता है।
रोटी कै गो बना?
क्या क्या है मेन विलेज के बाद में ही परचेजेस।
आ, यहाँ है ना कि हर अगले साल एक साल छोड़ करके वो लोकल मार्केट से मतलब अलग बीज खरीदता है और ऐसा बीज खरीदता है जिससे कि एक खेत में ज़्यादा उपज हो सके। The land is fertile and he grows at least two crops in a year which are normally wheat और राइस एंड पल्सेस। उसकी खेत ज़मीन जो है वो फर्टाइल है और इस वजह से वो साल भर में दो अनाज खेती कर लेता है, जैसे कि धान और धान हो, गेहूं हो या दाल दलहन हो।
The farmer take advice of his friends and elders as well as government agricultural officers regarding farming practices. He takes a tractor on rent for plowing his field. Though some of his friends still use traditional method of using bullocks for plowing. There is a tube well in the nearby field which he takes on rent to irrigate his field. तो वो कैसे खेती करता है कि वो कभी-कभी आस-पास से किसी से ट्रैक्टर भाड़े पर ले लेता है हल चलाने के लिए। अच्छा, और अगर उसके अभी भी कुछ ऐसे दोस्त हैं जो पारंपरिक तरीका मतलब बैलगाड़ी से ही खेती करने का काम करते हैं, हल चलाने का काम करते हैं। तो बैलगाड़ी से, बैल से, बैल और हल के ज़रिए अगर हम खेत जोतेंगे तो उसमें ज़्यादा समय लगेगा, लेबर ज़्यादा लगेगा। और अगर ट्रैक्टर से करेंगे तो कम समय में हो जाएगा, लेबर बच सकता है, थोड़े पैसे भी बच सकते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जब लोगों के पास में पैसे नहीं होते तो लेबर ज़्यादा करना होता है। अगर किसी के पास में ट्रैक्टर भाड़े पर लेने के लिए पैसा नहीं होगा तो वो क्या करेगा, वो खुद ही हल चलाएगा बैलों को लेकर के। There is a tubewell in the nearby field which he takes on rent to irrigate his field. उसके गांव में ही, खेत के बगल में ही एक पड़ोसी के खेत में ट्यूबवेल भी लगा है और कभी-कभी वो उसे भी भाड़े पर इस्तेमाल करता है अपने खेत की सिंचाई करने के लिए। ऐसा उस केस में हो सकता है जिस साल में बारिश अच्छी ना हो। Munna Lal also has two buffaloes and few hens. उसके पास दो भेड़ भी, नहीं नहीं, दो भैंसें भी हैं और कुछ मुर्गियां भी हैं। He sells milk in the cooperative store located in the nearby town. He is member of the cooperative society which also advises him on the type of fodder for his animals. Safety measures to protect the health of the livestock and artificial insemination. तो देखो मुन्ना लाल के पास में मतलब कुछ भैंस और मुर्गियां भी हैं, वो दूध भी बेचता है पास के कोऑपरेटिव स्टोर में और उससे उसको कुछ पैसे मिल जाते होंगे। अच्छा, वो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेंबर भी है जहाँ से उसे समय समय पर पशुपालन के बारे में, चारा के बारे में और जानवरों का पालन कैसे करें उसके लिए उसे कुछ सहायता भी मिलती है, हेल्प भी मिलता है। और कभी-कभी जब मतलब पशुओं के लिए कृत्रिम गर्भाधान की बात होती है, आ, उसके लिए भी वहाँ से हेल्प मिलता है।
मतलब एक तरह से वो एक ठीक ठाक सक्सेसफुल फार्मर है ना।
हम्म, हम्म। All the members of the family help him in various farm activities. Sometimes he takes credit from a bank or the agricultural cooperative society to buy HYV seeds and implements. HYV seeds का मतलब है हाई यील्डिंग वेराइटी।
All the members of the family help him. मतलब उसके घर के बाकी सारे लोग भी जो हैं वो खेती से संबंधित काम में मदद करते हैं। जैसे पानी पटाने की बात हो, आ, उसमें छिड़काव करने की बात हो, उसमें निकाई गुड़ाई करने की बात हो, फसल की कटाई की बात हो। He sells his produce in the mandi located in the nearby town. Since majority of the farmers do not have lack, uh, do not have storage facilities, they are forced to sell the produce even when the market is not favorable to them. In recent years, the government has taken some steps to develop storage facilities. अब ये मुन्ना लाल क्या करता है कि वो अपने ज़रूरत के बराबर का अनाज घर में रख लेता है और बाकी का अनाज वो पास की मंडी में बेचता है जो शहर से जुड़ा हुआ है। अच्छा, और अधिकतर किसानों के पास में आ, अपने घर पर फसल को स्टोर करके, कटे हुए फसल को स्टोर करके रखने की फैसिलिटी नहीं होती है। तो कई बार ऐसे मजबूरी में वो ऐसा करते हैं कि कम दाम पर भी अपना वो प्रोडक्ट, अपनी खेती, अपना अनाज वो मार्केट में बेच देते हैं।
हम्म, तब तभी
तुम्हें याद होगा कि फैज़ाबाद में आ, वहाँ पर बहुत सारा कोल्ड स्टोरेज हुआ करता था ना। जब आलू उगता था तो लोग गाड़ियों में लाद लाद करके वहाँ पर ले आते थे और लाइन लगा हुआ रहता था। हालाँकि अब सरकार इसके बारे में कुछ कर भी रही है आ, कि किसानों को स्टोरेज फैसिलिटी मिल सके।
हाँ। ना मैंने तो उनका हीरा अंकल का अ, घर देखा था ना एक रूम उसमें आधा रूम ना पहाड़ की तरह भरा हुआ था आलू से एकदम पहाड़ से ल, ल, एकदम फैल के रखा हुआ था उसमें।
हम्म हम्म। देखो यहाँ पर एक खेत का चित्र दिया हुआ है जो इंडिया का है और यहाँ पर एक खेत का चित्र है जो यूएसए का है। A farm in the USA. The average size of a farm in the USA is much larger than that of an Indian farm. A typical farm size in the USA is about 250 hectares. तो सोच लो इंडिया में डेढ़ हेक्टेयर और वहाँ ढाई सौ हेक्टेयर, मतलब डेढ़ सौ गुना। The farmer generally resides in the farm. Some of the major crops grown are corn. America में क्या होता है कि किसान आमतौर पर फार्म में ही रहता है, तो हो सकता है उसके दो दो घर होते हों, एक शहर में एक फार्म में, है ना।
नहीं कौन इसलिए ना क्योंकि वो सीरियल खूब बनता है वहाँ पे और वहाँ के जो ज़्यादातर बच्चे ना एक साल से लेकर के बीस साल तक सारे बच्चे वो एक तरह से डेली फूड में ब्रेकफास्ट में सीरियल ही खाते हैं या फिर स्नैक में milk cereal.
हम्म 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 हम्म। Soybean, wheat, cotton and sugar beet. अच्छा अच्छा, इन चीज़ों की खेती वहाँ ज़्यादा होती है। अब वहाँ के किसान का नाम है Joe Horan, a farmer in the Midwest USA in Iowa state owns about 300 hectares of land. He grows corn on his field after making sure that soil and water resources meet the needs of this crop. Alarm है क्या?
मेरी मेडिसिन।
हाँ बंद करो, उसके यहाँ भी बज रहा लगता है।
दो दो अलग
तो देखो इसमें एक किसान का नाम दिया हुआ है जॉय होरान। उसके पास में 300 हेक्टेयर खेती है। He grows corn on his field after making sure that soil and water resources meet the needs of this crop. वो अपने खेतों में मकई की खेती करता है और ये तब करता है जब उसे अच्छी तरह से पता होता है कि ज़मीन तैयार हो गई है और पानी का भी भरपूर अवेलेबिलिटी है। Adequate measures are taken to control pest that can damage the crop. और वो पहले ही तैयार कर लेता है कि अगर खेतों में कीड़े लग जाएंगे तो उसके पास में पेस्टिसाइड और पेस्टिसाइड डालने की सारी व्यवस्था है। From time to time he sends the soil samples to a soil testing laboratory to check whether the nutrients are sufficient or not. The results help Joy Horan to plan a scientific fertilizer program. His computer is linked to the satellite which gives him a precise picture of his field. देखो वहाँ पर कितना एडवांसमेंट है कि वहाँ पर, अ, उसके पास में ये सारी सुविधाएं हैं। वो पहले से व्यवस्था कर लेता है कि अगर कीड़े लगेंगे तो क्या-क्या दवा छिड़काव करना है। वो समय-समय पर अपने खेत की मिट्टी को सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी में भेजता है जांचने के लिए कि जो अनाज वो उपजाने जा रहा है उस अनाज के लिए मिट्टी में, आ, सही मात्रा में सफिशिएंट न्यूट्रिएंट जैसे कि यूरिया, आ, नाइट्रोजन, फॉस्फेट, ये जिंक, ये सारी चीज़ें ज़मीन में मौजूद हैं कि नहीं। अगर कम होता है और उसका रिपोर्ट उसे पता चलता है तो वो उसी तरह का फर्टिलाइज़र खरीद करके इस्तेमाल करता है।
प्लेन से डाल तो रहा है।
हम्म, हम्म। सोच लो कि मतलब प्लेन से, हवाई जहाज़ से छिड़काव किया जा रहा है पेस्टिसाइड का।
वो तरीका सही नहीं है पर।
ये कितनी बड़ी बात है, कितने एडवांसमेंट की बात है।
नहीं पर मुझे रॉ तरीका ज़्यादा अच्छा।
His computer is linked to the satellite which gives him a precise picture of his field. और उस किसान के पास में कंप्यूटर भी अवेलेबल है जो, आ, ये फ़ोटो रिसीव करता है। कौन सा फ़ोटो रिसीव करता है कि धरती के ऊपर में जो सैटेलाइट चक्कर लगा रहा है वो तय समय पर, दिए गए समय पर उसकी खेत का फ़ोटो खींचेगा और उससे उसको अपने घर बैठे-बैठे पता चल जाएगा कि उसके खेत की स्थिति क्या है।
हम्म।
This helps him to use chemical fertilizers and pesticides wherever they are required. He uses tractor, seed, drills, leveler, combined harvester and thresher to perform various agricultural operations. अब यहाँ पर कंपेयर करने की कोशिश करो कि ये जो अमेरिका का किसान है उसके पास में क्या-क्या चीज़ें हैं। ट्रैक्टर है, सीड डालने वाली मशीनें हैं, ज़मीन को बराबर करने वाली लेवलर मशीन है, एक कंबाइंड हार्वेस्टर है और थ्रेसर भी है। मतलब वो अनाज की कटाई भी कर देगा और उसमें से छिलके भी हटा देगा।
और बिल्कुल फसल हो सकता है बोरे में पैक होकर के निकल निकल जाए मशीन से। A grains are all grains are stored in the automated grain storage और डिस्पैच टू मार्केट्स एजेंसीज। उसके पास ये फैसिलिटी है कि चाहे तो वो खेत के पास में ही, फार्म हाउस के पास में ही अनाज को प्रॉपरली स्टोर कर सके या लोकल मार्केट में ट्रक से लाद करके भेज सके। The farmer in USA works like a businessman and not like a peasant farmer. ये आखिरी लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका का जो किसान है वो आमतौर पर एक बिजनेसमैन की जैसे काम करता है। इतना सारा कैलकुलेशन, इतना सारा स्टडी, इतना सारा इनपुट, ये सारी चीज़ें, है ना। और भारत का जो किसान है वो एक सीधा साधा साधारण किसान होता है जिसके पास में बहुत सारे रिसोर्स नहीं होता और कई बार तो उसे कर्ज वगैरह भी लेना पड़ता है अपने खेती को प्रॉपरली चलाने के लिए।
नहीं, मुझे ये इंडियन में ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि फिर कुछ चैलेंजिंग ही नहीं रह जाएगा।
<laughs>
नहीं, इतना चीज़ों को परफेक्ट नहीं बनाना चाहिए।